शमाम मांगता हूँ क्योंकि मुझे आने में देर हुई और आपको काफी इंतजार करना पड़ा मैं सुबे दिल्ली से तो समय पर निकला था लेकिन अनेक कारकम करते करते हर कोई पांदस मिट जादा ले लिता है तो उसी का परणाम है कि जो लास्ट वाला होता है उसको सजा हो जाती है तो भैप फिर भी देर से आने के लिए आप सब की ख्षमा चाहता हूँ साथ जो टेकनोलोजी और इनोवेशन की फिल्ड के इतने सारे मैंड्स के बीच आना यह अपने आप में एक बहुत सुख़द अनुभव है मुझे ऐसा लग रहा है जैसे कि मैं भविष्व को गड़ने वाली किसी लेबोरेटरी में आया हूँ टेकनोलोजी के खेत्र में खासकर आटोमोबाइल इंडस्टी में तमिल नाडु ने अपनी भूमिका को ग्लोबल स्टेट पर साबित भी किया है मुझे खुशी है कि आपने इस इवेंट को भी Creating the Future ये नाम दिया है Creating the Future Digital Mobility for Automotive MSME Enterprises मैं इस कारक्यम के लिए इतनी बड़ी संख्या में MSME को हजारों प्रस्वाशल युवाओं को एक मंच पर लाने के लिए TVS कमपनी को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ मुझे विश्वाथ है इस प्लेटफर्म से Automobile Industry के साथ साथ दिख्षित भारत के निर्मान को भी गती मिलेगी मैं समत्ता हूँ के Climate Interpretation चल रहा है ना साथियों आप सब जानते हैं के हमारी कूल GDP का 7% हिस्सा देश की Automobile Industry से आता है GDP में 7% भागिदारी यानी अर्थ ववस्तान का एक बहुत बड़ा हिस्सा इसलिए Automobile केवल रोड पर ही रप्तार नहीं देते Automobile Industry से देश की अर्थ ववस्ता को देश की पगति को भी उतनी ही रप्तार मिलती है Manufacturing और Innovation को बढ़ावा देने में भी Automobile Industry का रोल बहुत एहम है साथियों जो योगदान Automobile Industry का देश की एकोनॉमी में है वही भुमी का MS MS की इस इंडिस्टी के लिए है भारत में हर साल 45 लेक कार उसका प्रोड़क्शन होता है भारत में करीब 2 करोड 2 विलर 10 लेक्स कॉमर्चिल वेहिकल और इसे चार हजार पार्ट होते हैं यानि हर दिन ऐसे वहनों को बनाने के लिए लाखों पार्ट की जुरुत पड़ती है और इस सप्लाई का बहुत बड़ा जिम्मा हमारी लाखों अनि अनेकों वैश्विक संभावनाएं भी हमारे दरवाजे पर दस्तक दे रही है साथियों हमारी MSMS के पास आजे बहुत बड़ा मौका है कि वो ग्लोबल सप्लाई चैन का मजबुद हिस्सा बने लेकिन इसके लिए हमारी MSMS को अपनी गुनवत्ता पर अपनी क्वालिटी और डूरेबिलिटी पर और जज़ा काम करना होगा हमें ग्लोबल स्टेंडर्स पर खरा उतरने के लिए काम करना होगा और मैंने एक बार लाल के लिए से कहा था कि अब भारत ने दुनिया में पहुंचना है तो एक सुत्र को गंभीरता पुर्वक स्विकार करना होगा और मैंने कहा था अब हमारा प्रोडक्शन जीरो डिफेक्ट जीरो इफेक्ट वाला होगा और जब मैं जीरो डिफेक्ट जीरो इफेक्ट कहता हूँ तब जीरो डिफेक्ट उसकी क्वालिटी से जुड़ा है और जीरो इफेक्ट एणवार्मेंट पर कोई विप्रित इफेक्ट नहीं करेगा ये मूल मंत्र को लेके चलना पड़ेगा साथ योग डिजीटल मोबिलिटी पर आटोमाटिव MSME entrepreneur से देश के लगू द्योगों को नई दिशा मिलेगी बविश्य के लिए तयार होने में मदद मिलेगी साथ योग कोरोना के समय दुनिया ने भारत के लगू द्योगों का सामर्त देखा है भारत ने कोरोना के खिलाब लडाई में जो विजय हासिल की उसमें लगू द्योगों की बड़ी भूमिका रही है इसलिए आज देश MSMS के भविश्य को देश के भविश्य के तौर पर देख रहा है पैसे से लेकर प्रतिभाद तक MSMS के संसाधनों में बुद्धी हो इसके लिए जो तरफा काम हो रहा है PM मुद्रा योजना और PM विश्वकर्मा योजना ये ऐसी योजना है जो इस दिशा में बड़ी भूमिका निभा रही है कोरोना के समय में MSME क्रेडिट गरेंटिस टीव ने लाखों रोजगार और वो संग्ट का काल है आप याद रखिए लाखों रोजगार बचाने में आपके MSME सेक्टर ने मदद की थी साथियों आज हर सेक्टर से जुड़ी MSME के लिए सस्ते लोन और वर्किंग केपिटल की सुविदा सुनिश्चित की जा रही है सउसाधन बढ़ने से उनकी सोच का भी विस्तार हो रहा है हमारे लगूद्योग नए नए शेतों में इनोवेशन्स भी और उस पर भी जितना जादा हम अपगेड करते हैं जितना जादा धान दे रहे हैं वो हमें और ससक्त करेगा हमारी सरकार इस दोर में MSM इस को नई टेकनोलोजी और नए स्किल्स की जरुद्का भी ध्यान रख रही है इसके लिए विसेश स्किल डेवलप्मेंट प्रोग्राम चल रहे हैं ट्रेनिंग सवस्तान चलाए जा रहे हैं पहले हमारे स्किल्स डेवलप्मेंट एक रूटीन काम बना जाता था जबसे आपने मुझे सेवा करने का मोका दिया मैंने स्किल्स डेवलप्मेंट की अलग मिनिस्ट्री बना दी है और मेरी पूरी समझ है कि भावी गणने में स्किल्स की बहुत बड़ी भूमिका होती है और इसलिए आधुनिक से आधुनिक और निरंतर अपग्रोडेल होने वाली स्किल्ड इनिवर्सिटिद हमारे हाँ बहुत आवशक है साथियों सरकार आज जिस तर इवीश को बढ़ावा दे रही है उससे भी MSME सेक्टर के लिए नए आवसर बन रहे है मेरा तो यहां मौजूद सभी लगू उद्द्वियों से आगर है कि आप इवी की बढ़ती मांग के हिसाब से अपना सामर से भी बढ़ाईए और आपको पता होगा भारत सरकार ने अभी रूप टॉप सोलार के एक बहुत बड़ी पॉलिसे लाए है और यह रूप टॉप सोलार बहुत बड़ी मात्रा में हर परिवार को आर्थिक मदद तीन सो यूनिट तक मिजली मुप्त और अतिरिक मिजली खरीदना ऐसा एक पैकेज है और शुरू में एक करोर घर उसके लिए हमने लशन देरधारिद किया है और हमारी कलपना है कि इसके कारण जो इवेहिकल्स है उनका चार्जिंग स्टेशन उसके अपने घर में ही बन जाएगा रूप्टॉप सोलार सह ही चलेगा यानि उसका टांस्पोर्टेशन कॉस्ट जिरो होने वाला है और ये आप लोगों के लिए बहुत बड़ा आउसल लेके आ रहा है साथियों सरकार ने आटो और आटो कंपोनेंट्स के लिए करीब 26,000 करोड रूपिय की PLI स्किम बनाई है ये स्किम मैनुफैक्टरिंग के साथ साथ हाइडरोजन विकल्स को भी बढ़ावा दे रही है इसकी मज़ग से हमने सो से ज़्यादा एडवांस आटोमेटिव टेक्नलोजिस को भी बढ़ावा दिया जब देश में नई टेक्नलोजिस आएगी तो नई टेक्नलोजिस से जुड़ा ग्लोबल इन्वेस्टमेंट भी आने वाला है ये भी हमारी एमसेमिस के लिए एक बहुत बड़ा आउसर है इसलिए ये सही समय है कि हमारी एमसेमिस छमताओं का बिस्तार करें नए छेत्रों में काम करना शुरू करें साथियों जहां संभावनाय होती है वहां चुनोतियां भी होती है आज डिजिटिलाइजेशन इलेक्रिफिकेशन और्टरनेटिव फ्यूल वेइकल्स और मार्केट डिमांड फ्लक्षिएंस अजैसी कई चुनेतिया एमसेमिस के सामने है सही समय पर और सही दिशा में सही कदम उठाकर हम इन चुनोतियों को अवसरों में बदल सकते हैं इसके लिए खुद को अपग्रेड करने की जरुवत है इसके साथ ही मसेमिस का फार्मलाइजेशन भी एक बड़ी चुनोति है हमारी सरकार ने इस दिशा में कई कदम उठाये हैं हमने मसेमिस की परिभाशा को भी बड़ला है इस फैसले के बाद मसेमिस की ग्रोध के रास्ते साफ हुए हैं साथियों विच्षित भारत बनाने के लिए भारत सरकार अपनी हर इंडिस्ट्री के साथ कंदे से कंद्ला मिला कर खड़ी है पहले इंडिस्ट्री हो या इंडिविजल छोटी सी छोटी बात के लिए सरकारी दप्तरों के चक्कर काटने पड़ते थी लेकिन आज सरकार हर सेक्टर की समस्याओं का समाधान कर रही है बीते वर्षों में हमने चालीस हजार से ज़्यादा मौर देन फोटी दाउजन कंप्लाइंसी समाप्त किये है हमने बिजनेस से जुड़ी अनेकों छोटी छोटी भुलों को बी क्रिमिलाइट भी किया है वनना आपको आस्षर होगा हमारे देश में ऐसे कानून थे कि अगर आपकी फैक्टरी में टॉइलेट को छह मेने में एक बार कलर नहीं किया तो आपको जेल बेचते थे यह सम मने निकाला और इसको निकालने में 75 साल गए देश के साथियों नई लॉजिस्टिक पॉलिसी हो जी एस्टि हो इन सभी से आटो मॉबाल इंडूस्टिक के लगूद्योकों को भी मदद मिली है सरकार ने PM गतिशक्ति National Master Plan बना कर भारत में Infrastructure Development को एक दिशा दी है PM गतिशक्ति में देड़ हजार से ज़्यादा लेर्स में डेटा प्रोसेस करके बविश का Infrastructure बनाया जा रहा है इससे Multi-Multi हम हर इंडूस्टि के लिए Support Mechanism को भी विक्सित करने के पर बल दे रहे हैं मैं Automobile MSME सेक्टर से भी कहूंगा कि इस Support Mechanism का लाब ले Innovation और Competitiveness को आगे बढ़ाकर हमें जाना ही होगा सरकार पूरी तरह आपके साथ है मुझे विश्वाथ है इस दिशा में TBS क्या प्रयास आपको जरूर सहायता करेगा साथियों दो तिन बाते और भी मैं बताना चाहता हूँ आपको पता है कि भारत सरकार ने Scrap क्यों लेकर के पॉलिसी बनाई है हम चाहते हैं कि जितने पुराने वेहिकल्स हैं वो Scrap हो और नए आधुनिक वेहिकल्स मार्केट में आए अब ये बहुत बड़ी उपर्टुनिटी है और इसलिए में आप उद्योग जगत के लोगों को भारत सरकार की ये Scraping की पॉलिसी का फायदा उठा करके Scraping की दिशा में आगे आना चाहिए अब हमारा देश शिप ब्रेकिंग में दुनिया में नमर एक रहा है और सिप ब्रेकिंग का रिसाइकल मट्रियल उसका बहुत बड़ा मार्केट बना है मैं मानता हूँ अगर बड़ी योजना पुर्वक हम आगे आएं तो हमारे पडोसी देश भी उनके वेइकल्स भी गल्फ कंट्रीज जहां बहुत तेजी से वेइकल बड़ले जा रहे है वो भी स्क्रेप के लिए भारत आ करके एक बहुत बड़े उद्योग की संभावना है और वो सारी चीजें किसी ने किसी रूप में आपके MSM इसके लिए काम की है हम इस पूरे चीजों का कैसे फाइदा उठाएं उसी प्रकार से मुझे अभी बताया गया किसमें ट्रांस्पोर्ट सेक्टर से जुड़े हुए लोग भी है मैं कोई भी चीज जब सोचता हूँ तो मैं उसकी पूर्णता के अधार पर सोचने की आदत रखना हूँ अगर मैं मोबिलिटी की चर्चा करूँगा ट्रांस्पोर्ट की चर्चा करूँगा लेकिन मैं मेरे ड्राइवर की चर्चा नहीं करूँगा उसकी चिंता नहीं करूँगा तो मेरा काम बहुत अधूरा है और इसलिए आपने कुछ दिन पहले आपने साइद अख़बार में पढ़ा होगा हमें पाइलोट प्रोजेक्ट के रूप में हम एक हजार प्लेसिस सेंटर्स मेंन हाइवेज पर अभी बनाने वाले हैं जिसमें ड्राइवर्स के लिए सारी सुविधाय उपलब्द होगी और उसके कारण एक्सिलेंस कम होंगे उसको रेस मिलेगा आवस्थर सुविधाय उसको मिप्राप्त होगी और प्रारम में हम ग्लोबल स्टांडर के एक हजार ऐसे सेंटर्स बनाने का काम और लेड़ी हम शुदू कर रहे हैं तो जो ट्रांस्पोर्ट सेक्टर के मेरे भाई बैन है उनको अपने ड्राइवर्स को और अधिक सुरुच्छा भी संतोज भी और आपके कारोबार को विकास करने के लिए नए अवसर ये सारी चीज़े एक सार उसे जुड़ी हुई है साथियो आप सब के बीच आने का अवसर मिला अनेक आकांशाएं आपके भी है अनेक सब के आपके भी है और आप सब के सपनों को मैं मेरे संकल्प बना करके जी जान से जुटा रहता हूँ बरोसा कीजिए आपके जो पांच साल के जो भी प्लान होंगे हिम्मत के सब